पंजाब दे विच डॉक्टरां दी हर्ताल लगा तार जारी है आज हर्ताल दा पंजमा दिन है ते दूजे पड़ा दी हर्ताल दा आज दूसरा दिन है आज भी पूरा दिन पंजाब दे विच ओपीडी सारा दिन सरकारी हा सपतालां दे विच बांध रहन गिया मरीज इलाज ना होन करके जाहिर तोरते परेशान ने डॉक्टरान दा कहना है कि डॉक्टरान दी एस्सेशन दिनार कुछ वादे करके विचार-चार क्याबनेट मंत्री मीटिंग दी कारवाई नू सही टांगनार लिखती रूप देन तो बेवस जाप रही ने उना सपष्ट केता कि मंगा सबसेशन दे परदान डॉक्टर अखल सरीन ने दसया के सरकार ने ना ता रुकियां गी या तरक्यां दी बहा ले किती है ना इस रुक्या दे परवांद जमीनी पदर ते लागू कीते ने एस्सेशन दी मंग गया के ACP नू बिना किसे देरी तो लागू किता जावे अगली बिजली कामे ने भी अपनी तेन दें धी हरताल तो बाद इसनों होर पांच दें दे अग्ये वदा आ दता है 17 स्टमबर तक बिजली कामे समुहिक छुट्टी ते चले गे ने जाहिरत ओरते पंजाब दे विच बिजली दा संकट चा सकता है लंगे तेन दन ने लगातार हरत दालते सन बिजली कामया ने कोई कामन नहीं कीता पर सरकार ने वी इना तक कोई पहुंच नहीं कीती। मेटिंग नहीं हो सकी ते आज इना ने चंडिगर दे विच महा रैली करके मुख मंत्री दी कोठी वलवदन दा एलान कीता है। इस तो बाद कैबिनेट मंत्री कुल्दीप सिंग तालिवाल ते सिख्या सकतर नाल करवाईगी मिटिंग वी बेज सिटा रही। इस तो पहला के ने खजाना मंत्री नाल वी अगस दी मेटिंग निश्चित होई सी मुल्तवी करके 11 स्तंबर ते पाद ती फेर मुल्तवी करके 12 स्तंबर दा समान दे दता। ते हुन कंप्यूटर दे आपक आख चुके ने ते कल 14 स्तंबर नूँ चंडी गर्च महा रैली करके मुख मंत्री नवासता किराओ करंगे। सरकारी नौकरी वी दित्ती जावे। सरकारी असरकार दी है पर एस द्वाई ते पारत सरकार ने होन रोक लादती है। कुछी दिना बाद ड्रग कंट्रोलर जर्नल ओफ इंडिया यानिके डी जी सी आई ने प्रेसवू नाम दे आईड्रॉप दी मैनफेक्ट्रिंग अते मार्केटिंग ते रोक लादती है। कंपनी दा लाइसेंस रद कार देता है। इसनों बुनान वले कंपनी इंटोड फार्मासियूटिकल सा दावा सी के ए दवाई वद दी उमर तो बाद नेडे दी नजर कमजोर हो जान नाल पीड़त लोकानों फाइदा पहुचाओं दी है। आईड्रॉप नों अख़्ा विचपॉण तो बाद चश्मा लॉंडी लोड ही निपोगी। बिना चश्मे तो बड़े सोखे कताब पड़ी जा सकती है। उठी निता सरकार ने इस ती मन्जूरी ते रोक लादती है। यानि कि होने आईड्रॉप फिल हाल ले बिजार विच उपलाब्द नहीं होवेगी। पहला सरकार इस ती जांच करवाएगी। इस तो बाद पैसला ले आ जावेगा।